Hi guys, this is Manisa, welcome back to my YouTube channel So, लेकर आई हूँ, आप सभी के लिए फिर से एक और निव जबरदस्त जॉब अपडेट जो की डिरेक्टली निकल के आ रही है इंडियान नेवी की तरब से तो friends, इंडियान नेवी की निव वेकेंसी जो की SSR और MR की पोस्ट के लिए आ चुकी है ये आपको male और female दोनों ही कैटगरी के candidates के लिए आपको देखने को मिल जाएगी Friends, इंडियान नेवी के अंदर SSR और MR की various पोस्ट पे वेकेंसी आ चुकी है ये All India की वेकेंसी रहने वाली है तो आगे इस recruitment के regarding हम लोग complete details में बात करने वाले है कि पोस्ट वाइज वेकेंसी क्या रहने वाली है सेलेक्शन की procedure क्या होगी Step by Step आपको समझाओंगी और आपको पोस्ट वाइज eligibility criteria को भी हम लोग discuss करने वाले है So friends अगर आप इस जबरदस्त वेकेंसी को लेकर थोड़े से भी interested हो आप तो इस video को end तक जरूर देखना तो चलिए हम लोग फटाफट start करते हैं जैसा कि आपको starting में ही बताया है कि वेकेंसी निकली है Indian Navy की तरब से SSR और MR की post के लिए तो पहले हम लोग बात करेंगे कि इसमें आपको total number of vacancy, total number of seats क्या रहने वाल है तो यहाँ पर friends आपको 1465 total number of vacancy देखने को मिल जाएगी Important date की अगर मैं बात करूँ तो आपका 29th of May यानि कि आज से ही ये form apply होना start हो चुका है और आपका last date जो है वो 15th of June 2023 देखने को मिलेगा So आपको friends 15th June 2023 का wait नहीं करना है आप जितना जल्दी हो सके इस form को आप apply कर दो क्योंकि last date का wait करोगे तो बाद में server issue की वज़े से बहुत form को आपको apply करने में बहुत जादा दिक्कते आने लगती है So आप जल्द से जल्द इस form को भर दो 15 June के पहले पहले इस form के लिए जो आपका fee रहने वाला है वो आपका 550 रूपीज है वो आपको all category सभी candidate के लिए आपको ये fee रहने वाला है और हाँ friends आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुसकबरी भी रहने वाली है इस form से related जैसे पहले नेवी का firm भरने में बहुत सारे बच्चे जो है वो डरते थे जिनका 10th और 12th का percentage कम होता था उन्हें ऐसा डर लगता था कि कहीं मेरा percentage कम है तो बाद में मेरा admit card ही ना आए तो आप लोग निश्चिन्थ हो जाए इस बार ऐसा कोई issue नहीं आने वाला है इस बार जो आपको बस 10th और 12th अगर आप pass out हो तो आप tension free होके इस form को apply कर दो और आपका admit card भी आएगा अब हम लोग बात करेंगे SSR की post की details के उपर इसमें आपको total number of post जो है वो 1365 रहने वाला है और female category के candidate के लिए 273 post आपको रहेंगे अगर age limit की बात करूँ तो जिन भी candidate का data worth 1st November 2002 से लेके 30 April 2006 तक है वो सभी इस form को भढ़ने के लिए eligible रहेंगे SSR की post के लिए educational qualification के अगर मैं बात करूँ तो आपको बस 12th pass out होना चाहिए with math, physics and with one of the following subject like chemistry, bio and computer science means कि आपको 12th class में आपको physics और math तो होना ही चाहिए subject इसके साथ ही साथ आपको इन में से कोई एक subject जैसे कि physics, math, chemistry है physics, math और आपका bio है, physics, math और आपने computer science ले रखा है तो आप इस form को भढ़ने के लिए एकदम eligible हो selection process की बात करें तो इसमें जो है वो आपका first आपका online test होता है यानि कि आपका CVT exam लिया जाता है then आपका PFT test यानि physical fitness test होता है फिर आपका initial medical and final recruitment medical कराया जाता है then आपका joining letter आपको मिल जाता है इसका जो medical होता है दोनों ही post के लिए आपको INS चिलका में medical कराया जाता है ही होगा INS चिलका आपका URISA में है तो आपको वहाँ पर जा करके आपका medical आपको कराना होगा और SSR की post के लिए जो आपका CBT exam होता है उसके pattern को हम लोग अभी समझते हैं इसमें आपको total hundred questions रहते हैं hundred marks के one hour का आपका ये paper होता है 12th level का exam होता है तो उस level का आपको तयारी करना रहता है आपको चार subject के questions रहते हैं total आपको math, English, general science और general awareness यानि की GKGS की आपको hundred questions रहते हैं मतलब हर subject से आपको 25-25 questions देखने को मिल जाएगा और आपका इसमें negative marking भी होता है जैसे hundred questions आपका रहता है तो अगर आप गलत करते हो यहाँ पे तो आपको negative marking जो है 0.25 का रहेगा तो यह आपको overall detail हो गया आपका Indian Navy SSR की post के लिए अब हम लोग बात करेंगे Indian Navy MR की post के बारे में इसमें क्या आपको eligibility criteria रहेगा अभी हम लोग वो देखते हैं तो Indian Navy MR की जो total post है वो आपको hundred रहने वाली है और female candidates के लिए यह 20 post आपको रहेगा age limit की अगर बात करूं तो जिन भी candidates का date of birth 1st November 2002 से आपका 30 April 2006 के बीच में है वो सभी इस form को भढ़ने के लिए eligible रहेंगे इसकी अगर qualification की अगर मैं बात करूं कि इसमें educational qualification क्या चाहिए तो बस friends अगर आप 10th pass out हो तो आप इस form को भर सकते हो एकदाम eligible हो 10th pass वालो जो भी एक candidates हो आप सभी इस form को apply कर सकते हो selection की process इसके लिए भी आपको same ही देखने को मिलेगा first आपका online test यानि की CBT exam होता है आपका computer based second आपका PFT यानि की physical fitness test होता है then आपका initial medical होता है and आपका final recruitment medical कराया जाता है उसके बाद आपको आपकी joining letter दे दी जाती है इसका भी medical जो है वो आपका INS चिल का URISA में होगा और इसका जो CBT exam होता है वो आपका 10th level का होता है बहुत ही आसान paper होता है so इसमें आपको जो है 50 questions रहते हैं 50 marks के 30 minutes का आपका exam होता है इसमें भी आपको negative marking 0.25 का रहते है और आपका इसमें बस 3 subject से question पूछा जाता है science, math और general awareness है so ये आपका थोड़ा easy होता है अगर आप हलका सा भी ध्यान देखें अगर आप prepare करोगे थोड़े ध्यान से मल लगा के तो आप इसको exam को आप crack कर सकते हो so friends आपने exam का pattern तो देख लिया अब दोनों ही post navy के आपको SSR और MR के लिए PFT test होता है physical fitness test होता है so दोनों post के लिए आपका same PFT test लिया जाता है male और female दोनों ही category के लिए बताऊंगी कि किसके लिए क्या आपको रहने वाल है so अगर running की बात करूँ तो 1.6 km का running होता है male और female दोनों candidate के लिए male candidate को ये running आपको 6.5 minutes में करना होता है और अगर female candidate की बात करूँ तो उनको ये running 1.6 km की 8 minutes में आपको complete करना होता है उसके बाद friends squads यानि उठख बैठख कराया जाता है तो male candidate को 20 बार उठख बैठख लगाना होता है और female candidate को 15 बार ये उठख बैठख लगाना होता है push-ups की इसमें आपको बात करूँ तो male candidate को minimum 12 push-ups आपका eligible रहेगा और female candidate के लिए कोई push-up test नहीं लिया जाएगा bent knee sit-ups आपको male candidate के लिए नहीं रहेगा female candidate को 10 bent knee sit-ups लगाने होंगे height आपको male candidate के लिए minimum 157 cm होना चाहिए वही female category वालों के लिए आपको 152 minimum आपका 152 cm की height eligible रहेगा फ्रेंड्स MR की post तो आपको आसान रहेगी लेकिन आपका SSR का जो होता है वो cut-off statewide रहता है और कुछे state जैसे बिहार, UP, राजस्तान, हरियाना ये सारे state का high cut-off चला जाते है लास्ट येर आपका इन सभी state में बहुत high cut-off गया था सो आप लोग को well prepare रहना है क्योंकि 12th level का exam है सो आपको उस level की तयारी भी करनी होगी ताकि आप इस post के exam को crack कर पाओ और बहुत सारे बच्चों के मन में, candidates के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि हमने तो सारी चीजे समझ ली, पट इसके बाद मुझे salary क्या मिलने वाला recruitment कराया जा रहा है, सो आपका 4 years के लिए ही ये job रहता है, then आपको उसमें से 25% ही candidates को permanently आपको Indian Navy में रखा जाता है, सो आपका salary जो है वो per year differ करता है means आप 1st year आपको 30,000 का initial enhanced salary दिया जाता है, 2nd year आपको 33,000 दिया जाता है 3rd year आपको 36,500 दिया जाता है, और 4th year आपको 42,000 की salary मिलती है सो अब हम लोग बात करेंगे job की profile के बारे में MR की post जो होती है, वो आपको 10th level की post होती है, इसमें 3 type का आपको post देखने को मिल जाएगा आपको 1st आपका safe का रहता है, 2nd आपका stay ward का रहता है, 3rd आपका hygienist का रहता है जैसा कि आप लोग नाम से ही समझ गये होगे, safe यानी बावर्ची मतलब कि उनको खाना बनाने का काम दिया जाता है stay ward का का काम होता है आपको stock को maintain करना hygienist मतलब कि सबके hygiene का ध्यान रखने वाला तो उनको जो है वो साफ सफाई का ध्यान रखना होता है वही अगर नेभी की SSR post की बात करूँ तो आपको logistic branch में seller को store से related work करना होता है semen branch में जहाज और उसके device का रख रखाओ करना होता है आपको engineering branch से अगर आप job लेते हो तो उसमें आपका जो work रहता है जहाज के engine और उससे related work आपको करना होता है communication branch वालों को communicating devices के maintenance का work दिया जाता है और हाँ friends इसमें आपको overall पूरे साल में आपको one month का leave दिया जाता है so ये सारी आपको basic details थी Indian Navy SSR और MR की post 2023 की recruitment के regarding तो अगर आपको इसे समझने में जरा सा भी थोड़ा सा भी कुछ दिक्कत आ है न तो आप please comment section में मुझे आके बता सकते हो मैं आपके doubt आपके query को solve करने की कोसिस करूँगी comment section में आपको reply कर दूँगे और अगर इस job की notification के regarding आपको ज़्यादा detail चाहिए तो आप Indian Navy की official website पे जाके आप वहाँ check कर सकते हो so अगर मेरी वीडियो आप सभी को अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक like कर देना मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलना अपने friends के साथ भी इस वीडियो को share कर देना ताकि वो भी इस job की notification को अच्छे से समझ पाए so मिलती हूँ आप से किसी new फिर से job update के साथ तब तक के लिए stay tuned बाबाई take care